नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे DataFrame के ऊपर पिवट ऑपरेशन किस तरीके से परफॉर्म करना है। शुरू करते हैं। तो मैंने पहले से ही एक फाइल रीड कर रखी है ऑर्डर्स डीएफ DataFrame में। ये वही फाइल है जो हम पिछले कई वीडियोस में इस्तेमाल करते हैं। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़े, पिवट में जाएं, हमने पिछले वीडियोस में ग्रुप बाय सीखा है। तो अगर आपको थोड़ा विजुअलाइज इसको करना है, ग्रुप बाय कुछ इस तरीके से होता है कि एक कॉलम के अंदर वो यूनिक वैल्यूज लाता है एक ही कॉलम में, और राइट साइड में उसका एग्रीगेट परफॉर्म करता है। अब पिवट ऑपरेशन एक स्टेप इससे आगे है। पिवट ऑपरेशन का मतलब है अलग-अलग वैल्यूज जो एक ही कॉलम में होते हैं अलग-अलग रोज में, उनको अलग-अलग कॉलम में ट्रांसफॉर्म करना है। तो कुछ इस तरीके से ट्रांसफॉर्म होके रो से ट्रांसफॉर्मेशन इसका अलग-अलग रो से अलग-अलग कॉलम में हो जाता है। इसको हम कहते हैं पिवट ऑपरेशन, और बीच में हम एग्रीगेटेड वैल्यूज चाहते हैं। इस तरीके से क्या है, हमें ये टू डायमेंशनल समरी चाहिए, तो ये है पिवट। तो सबसे पहले क्या है, हमें ग्रुप बाय की जरूरत पड़ेगी और फिर पिवट। तो हमारा जो DataFrame है वो है ऑर्डर्स डीएफ। इसके बाद हम कहेंगे ग्रुप बाय, और ग्रुप बाय में मान लीजिए कि हमने प्रोडक्ट नेम से शुरुआत की। मुझे मान लीजिए कि हर प्रोडक्ट का टोटल सेल्स चाहिए, तो हम कुछ इस तरीके से करेंगे, sum of sales amount column, और इसको एक DataFrame में स्टोर कर देंगे और फिर डिस्प्ले। तो ये तो हमने पहले भी किया है पिछले वीडियोस में, इस तरीके से आएगा। अब मैं चाह रहा हूं कि जैसे मान लीजिए कलर कॉलम है या कंट्री कॉलम है, कंट्री लेते हैं, तो यहां पर मुझे अलग-अलग कंट्री के नाम आ जाए ऊपर हेडर में और बीच में इनका सेल्स आ जाए। तो इस चीज के लिए हमें चाहिए पिवट ऑपरेशन, जो इन सारे रोज में जो कंट्री के नाम है उनको ट्रांसफॉर्म करके कॉलम हेडर्स बनाए, तो इसको हम कहते हैं पिवट। तो इसके लिए आपको करना यह है कि ग्रुप बाय के बाद आपको करना है पिवट ऑपरेशन, और इसके अंदर बस बड़ा आसान कंट्री कॉलम को पास करना है और बाद में आप कंटिन्यू करेंगे जो एग्रीगेशन है आपका, सम, मिन, मैक्स, काउंट जो भी आप चाहते हैं। बस इतना रन किया। अब देखिए यहाँ पर आपको Australia, Canada, France, Germany, India, United Kingdom, United States या जो भी है, और जहां पर नल है इसका मतलब वो कॉम्बिनेशन में डेटा नहीं होगा। एक्चुअल में ज़्यादा रियल डेटा होगा तो यहाँ पर जरूर वैल्यूज दिखेंगे आपको। लेकिन सबसे अहम बात यहाँ पर हमें ये सीखना था कि कैसे पिवट बनाना है। बड़ा आसान है, बस एक ऑपरेटर पिवट ग्रुप बाय के साथ और कंट्री। और याद रखिए कि एक कॉलम के अंदर अलग-अलग रोज को वो पिवट क्या करता है, अलग-अलग कॉलम हेडर में ट्रांसफॉर्म कर देगा। अब सम के बजाय आप मीन, मैक्स, काउंट कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। और एक जो चीज़ है कि वैसे तो पिवट में कुछ चेंज नहीं होगा, आप चाहिए तो जैसे मान लीजिए ग्रुप बाय में प्रोडक्ट की भी ले सकते हैं या कोई और भी कॉलम ले सकते हैं, जैसे हमने पिछले वीडियोस में देखा है। बस इसका ये डिफरेंस होगा आउटपुट पर कि उन उन दोनों कॉलम का यूनिक कॉम्बिनेशन मिलेगा तो रोज हो सकता है कि बढ़ जाए या कम हो जाए, जो भी है। कम तो नहीं होंगे, बढ़ेंगे ही। तो यहाँ देखिए 606 रो हो गए, तो ये दोनों डिस्टिंक्ट आके आपको मिल रहा है। लेकिन मैं ये बताना इसीलिए चाह रहा हूँ क्योंकि पिवट टेबल पे हमारे क्या है, आउटपुट का कुछ खासा फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, वैल्यूज थोड़े चेंज हो सकते हैं क्योंकि डिपेंडिंग जो कॉलम आप इस्तेमाल कर रहे हैं उनका डिस्टिंक्ट आके फिर ही एग्रीगेट बनेगा, लेकिन हेडर्स पे कुछ चेंज नहीं होगा, ये जरूरी है जानना। तो बड़ा आसान था, यही था पिवट टेबल में, पिवट में। देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।